नवाबों के शहर लखनऊ में पहली बार राजस्थानी बादशाहत उतरी है। जी हाँ, ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, बल्कि लखनऊ हस्तशिल्प महोत्सव में पहली बार राजस्थानी हैंडीक्राफ्ट आइटम्स का स्टॉल लगाया गया है, जिसे कि केप टाउन क्रिएशन के नाम से लगाया गया है। स्टॉल नंबर 19 है और यह पहला ऐसा स्टॉल है जो अब तक का सबसे ज्यादा बिक्री करने वाला स्टॉल है, क्योंकि होलसेल के रेट पर पूरा सामान यहाँ पे दिया जा रहा है। और खास बात यह कि राजस्थान की जो लोकल कला है उसको यहाँ पे हाथों के जरिए बनाया गया है, उसकी पूरी कला को यहाँ दिखाया गया है और एक जो बादशाहत राजस्थानी होती है उसके जरिए इस पूरे सामानों को तैयार किया गया है, ताकि नवाबों के शहर लखनऊ में इन सामानों से जब लोग अपने घर को सजाएं तो उनका घर नवाबी अंदाज के साथ-साथ राजस्थानी बादशाहत के तौर पे भी नजर आए। जी हाँ, सामने आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत सामान है, हर एक चीज को हाथों से बनाया गया है। इसे बनाने वाली आकांक्षा पांडे हैं जो कि इसकी मालिक भी हैं और यहाँ की जो इंचार्ज हैं मीनू अग्निहोत्री, उन्होंने हमसे बात करके इस पूरी क्रिएशन के बारे में बताया और ये भी बताया कि लखनऊ के लोगों को खूब पसंद आ रहा है।
मेरा नाम श्रीमती मीनू अग्निहोत्री है,
मैम, आप लोग कहाँ से आए हैं?
जोधपुर राजस्थान से। ये चर्चा का विषय इसलिए बना क्योंकि राज लखनऊ को नवाबों का शहर कहते हैं और नवाबों के शहर में मैं राजशाही बादशाहत हर आम आदमी के घर तक बजट में आ जाए ऐसा सामान लेकर यहाँ पर कैप टाउन क्रिएशन आई है और बहुत जल्द हम लोग यहाँ पर अपना फैक्ट्री आउटलेट भी डालेंगे ताकि हर बजट वाले जो भी हैं उनको अपना घर, अपने ख्वाबों का घर सजाने के लिए मौका मिल सके और वो भी राजस्थानी स्टाइल में, राजशाही स्टाइल में लखनऊ के नवाबों की जो नवाबियत है वो बरकरार रहे राजस्थानी टच के साथ। इस ये लाइट आप अंदर कैंडल रख दीजिए और इसको कहीं पर भी आप रखकर बहुत कम बजट में अपना घर सजा सकते हैं।
कितने का मैम ये अप्रॉक्स?
आठ सौ रुपये का।
तो अगर आप भी अपने घर को इन सामानों से सजाना चाहते हैं तो लखनऊ के स्मृति उपवन में चल रहे लखनऊ हस्तशिल्प महोत्सव में जाकर इनकी खरीदारी कर सकते हैं। खास बात यह है कि लखनऊ की सरजमी पर पहली बार इन्होंने अपना स्टॉल लगाया है, इसलिए लखनऊ वासियों के लिए खास तौर पे यहाँ पे डिस्काउंट भी चल रहा है। तो ऐसी और जानकारी के लिए जुड़े मेरे साथ। मैं लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत, News18।